दोस्तों इंडिन आइडल सीजन बारा के होस्ट अधित्य नारायन को लेकर एक बहुत बुरी और एक्स्क्लिूसिव खबर लेकर हम आपके सामने आ गए हैं आपको बता दें कि जैसे जैसे शोव फिनाले की और बढ़ रहा है शोव से नई नई कॉंट्रवर्सिस जुटती चली जा रही है ऐसे मैं आप फिनाले को लेकर एक बहुत बुरी खबर सामने आ रही है क्या है ये खबर चली आपको बताते हैं नमशकार दोस्तो आप देख रहे हैं True Bollywood चैनल पगर आप पहली वार आए हैं तो सबसे पहले जल्दी से हमारे चैनल True Bollywood को सबस्क्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें तो चलीए दोस्तो आपको बताते हैं कि आखिर शो से जुड़ी कौन सी नई कांट्रवर्सी सामने आ रही है तो आपको बता दें कि खबरें ये निकल कर आ रही हैं कि शो के होस्ट अधित्यानाराइन अब शो के फिनाले से पहले ही शो को छोड़ सकते हैं अधित्य नाराइन इंडियन आइडल सेजन 12 के फिनाले को होस्ट नहीं कर सकते अब ऐसा कौन सा हाथसा अधित्य नाराइन के साथ हो गया है जिसकी वज़ा से वो फिनाले को होस्ट नहीं कर सकते चलिए आपको बताते हैं दोस्तों जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि इंडियन आइडल सेजन 12 आप सब को पूरे 8 महीनों से एंटेटेन करता रहा है और अगले महीने शो का फिनाले भी होने वाला है अधित्यन आरायन शुरू से ही शो को होस्ट करते आ रहे हैं जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि शो को दो बार extend भी किया गया है, पहले इंडियन आइडल का फिनाले जून में होने वाला था, जिस वज़ा से अधित्य नाराइन ने ZTV के नए कोमेडी शो को साइन कर लिया था, अब इंडियन आइडल का फिनाले अगले महीने होने वाला है, जिसकी डेट्स अधित्य नाराइन के पास नहीं है, और वो शो को छोड़ना चाहते हैं, ऐसे में खबरे ये निकल कर आ रही हैं कि शो के मेकर्स अधित्य पर दबाब डाल रहे हैं कि वो शो को छोड़ करना जाए और फिनाले को होस्ट करें, दोस्तों अभी देखना ये होगा कि अधित्य नाराइन मेकर्स की य बात मानते हैं नहीं आप क्या चाहते हैं कि अधित्य नारा इन फिनाले को होस्ट करे या नहीं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें हमने कम्मिनिटी टैब में भी एक पोस्ट डाला है जहां पर आप अपनी राये जरूर दें चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ब